नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो में हम motorcycle के मेंटेनेंस के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो का जो मेन फोकस रहेगा वो है yamaha fzs। दोस्तों ज़्यादातर motorcycle का जो मेंटेनेंस टाइम इंटरवल रहता है लगभग सिमिलर रहता है, ज़्यादा अंतर नहीं होता। सबसे पहले हम बात करेंगे इंजन ऑयल के बारे में। इंजन ऑयल इस बाइक में जो यूज़ होगा वो टेन डब्ल्यू फोर्टी ग्रेड का यूज़ होगा और इसको हर तीन हज़ार किलोमीटर पर चेंज करवाना है, ऐसा कंपनी रिकमेंड करती है। अगर आपके पास कोई दूसरी बाइक है तो उसमें कौन सी ग्रेड का इंजन ऑयल यूज़ होगा वो बाइक की ओनर्स मैनुअल में मेंशन किया गया होता है। अगर जानकारी उपलब्ध नहीं है तो जो ज़्यादातर हंड्रेड सीसी की बाइक होती हैं उसमें टेन डब्ल्यू थर्टी ग्रेड का ऑयल यूज़ किया जाता है और उससे ऊपर की सेगमेंट की बाइक में ज़्यादातर टेन डब्ल्यू फोर्टी और अगर बाइक वन फिफ्टी या उससे ऊपर के सेगमेंट की है तो ज़्यादातर टेन डब्ल्यू फिफ्टी ग्रेड का ऑयल यूज़ किया जाता है। दोस्तों अगर बाइक डेढ़ सौ सीसी या उससे ऊपर की सेगमेंट की है तो सिंथेटिक ऑयल एक बेहतर विकल्प रहता है और जो इंजन ऑयल है वो आप कुछ समय पहले चेंज करवा लें तो बहुत बढ़िया रहता है। मैं भी ढाई हज़ार किलोमीटर पर चेंज करवा लेता हूँ। अब बात करते हैं इंजन ऑयल फ़िल्टर के बारे में। इंजन ऑयल फ़िल्टर की लोकेशन इस बाइक में यहाँ होती है। इंजन ऑयल फ़िल्टर को चेंज कब कराना है? जब भी आप इंजन ऑयल चेंज करवाएं इसको भी चेंज करवाना चाहिए। इसकी कीमत पैंतीस चालीस रुपये के आसपास होती है। इंजन ऑयल फ़िल्टर हर बाइक में नहीं आता, ज़्यादातर जो लो सेगमेंट बाइक होती है उसमें नहीं आता है। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, जो मैकेनिक होता है इंजन ऑयल तो चेंज कर देता है पर ऑयल फ़िल्टर को चेंज नहीं करता है, ना ही कस्टमर कुछ कहता है, क्योंकि कुछ कस्टमर को इसके बारे में जानकारी नहीं होती कि उनके बाइक में इंजन ऑयल फ़िल्टर नाम की कोई चीज़ भी है। तो दोस्तों इस बात का खास ध्यान रखना है, अगर बाइक में ऑयल फ़िल्टर है तो इसको टाइम पर चेंज करवाएं। अगला पॉइंट है एयर फिल्टर। एयर फिल्टर इस बाइक में सीट के नीचे होता है। इसकी लोकेशन हर बाइक में अलग-अलग हो सकती है। इस एयर फिल्टर को हर सर्विसिंग में क्लीन करना है और इसकी कंडीशन चेक करनी है और 12000 किलोमीटर के बाद इसको परमानेंटली रिप्लेस करवाना है। अगला पॉइंट है स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग की कंडीशन हर सर्विसिंग में चेक करवानी है। अगर ज़रूरत है तो क्लीन करें, अगर कंडीशन ज़्यादा सही नहीं है तो बेहतर है इसको रिप्लेस करवा दें, क्योंकि जो इसकी कीमत होती है वो ज़्यादा नहीं होती, अस्सी से सौ रुपये के बीच में होती है। और 12000 किलोमीटर के बाद तो इसको परमानेंटली रिप्लेस करवा देना चाहिए, ऐसा कंपनी रिकमेंड करती है। दोस्तों अब बात करेंगे ब्रेक के बारे में। ब्रेक पैड या ब्रेक शू की कंडीशन हर सर्विसिंग में चेक करनी चाहिए। अगर ओके नहीं है तो इनको रिप्लेस करवाना चाहिए। ये बाइक अभी तक 18,000 किलोमीटर चल चुकी है और ब्रेक्स की कंडीशन अभी बढ़िया है।
दोस्तों, इसके साथ साथ एक बात मैं और जोड़ना चाहूँगा। रियर ब्रेक ड्रम में एक रबर कपलिंग आती है जो जर्क को एब्जॉर्ब करती है। अगर ये टूट जाए तो गियर शिफ्टिंग के दौरान या एक्सीलरेशन के दौरान बार बार झटके लगते हैं और ख़ास तौर पे गियर शिफ्टिंग के दौरान ऐसा लगता है जैसे कोई गियर टूट गया हो। दोस्तों, ये समस्या मेरी डिस्कवर 110 सीसी बाइक में आई थी। इसको मैंने काफ़ी मैकेनिक को दिखाया पर कोई भी इस समस्या को नहीं पकड़ पाया था। और सबसे बड़ी बात, जिस सर्विस सेंटर में सर्विसिंग कराता था वो कभी भी जो बाइक का ब्रेक ड्रम है उसको साफ़ नहीं करता था, जिससे ये समस्या काफ़ी लंबे समय तक बनी रही थी। दोस्तों, फिर मैंने सर्विस सेंटर चेंज किया। वो सर्विस सेंटर ढाई सौ रुपये चार्ज करता था पर सर्विसिंग पूरी करता था। उसने जो दोनों ब्रेक ड्रम हैं उनको खोल के साफ़ किया और वहीं पे वो प्रॉब्लम पकड़ में आ गई। इससे पहले वाला सर्विस सेंटर एक सौ बीस रुपये चार्ज करता था पर वो सर्विसिंग पूरी नहीं करता था। वो बस एयर फिल्टर साफ़ कर दिया, इंजन ऑयल चेंज कर दिया, चेन थोड़ी क्लीन कर दी, टाइट कर दी, तो ये छोटे मोटे काम कर दिए। और दोस्तों, ये सर्विसिंग नहीं होती। जो पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ वो एक कंप्लीट सर्विस होती है। तो दोस्तों, सर्विसिंग के दौरान सौ डेढ़ सौ रुपये नहीं देके वहीं सर्विस कराएँ जहां एक प्रॉपर तरीके से पूरी सर्विस होती हो। अब बात करेंगे ब्रेक हॉज। ब्रेक हॉज को हर चार साल बाद रिप्लेस करवा देना चाहिए और ब्रेक ऑयल को हर दो साल बाद रिप्लेस करवा देना चाहिए, ऐसा कंपनी रिकमेंड करती है। दोस्तों, फ्रंट व्हील और रियर व्हील में बेयरिंग्स होती है। इन बेयरिंग्स को हर दस हज़ार किलोमीटर के बाद लुब्रिकेट करवाना चाहिए। इसके लिए लिथियम सोप बेस्ड ग्रीस का यूज़ करना चाहिए। स्विंग आर्म और स्टीयरिंग बेयरिंग को हर बारह हज़ार किलोमीटर के बाद लुब्रिकेट करना चाहिए और इसके लिए भी lithium soap based grease use होगा। दोस्तों, काफ़ी कम सर्विस सेंटर हैं जो इन दोनों को, इन दोनों की ग्रीसिंग करते हैं, क्योंकि जो ये काम है थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है। तो चलिए दोस्तों, अगला पॉइंट है ड्राइव चैन। ड्राइव चैन को हर 500 किलोमीटर के बाद लुब्रिकेट करना चाहिए और हर सर्विसिंग में जो इसकी स्लैग है वो चेक करना चाहिए। वो 30 और 40 एम एम के बीच में रहना चाहिए, ऐसा कंपनी रिकमेंड करती है। Clutch lever, brake lever, brake pedal, side stand, main stand, इनको भी लिथियम सोप बेस्ड ग्रीस से लुब्रिकेट करना चाहिए।
दोस्तों अब बात करेंगे टायर्स की। इसमें 17 इंच के टायर्स यूज़ किए गए हैं। जो फ्रंट व्हील है उसका जो साइज़ है हंड्रेड बाई एट्टी का है और इसकी कंडीशन अगर आप देखें टायर की वो अभी काफ़ी बढ़िया लग रही है और ये एम आर एफ कंपनी का है। अगर आ, अगर हम रियर टायर देखें तो ये 140 बाई सिक्सटी का है।
दोस्तों इस टायर में दो पंचर हो गए थे, पंचर मैंने फ़िक्स करा दिए थे। उसके कुछ समय बाद जिसके टायर का प्रेशर था वो बहुत जल्दी डाउन हो जाया करता था, तो फिर मैंने इसमें ट्यूब फिक्स करा दिया क्योंकि इन टायर्स की कंडीशन थोड़ी अच्छी थी ताकि मैं इसे और लंबे समय तक यूज़ कर सकूं।
दोस्तों इस बाइक के लिए जो कंपनी टायर्स रिकमेंड करती है वो एम आर एफ और सीएट कंपनी के हैं। दोनों ही कंपनी के टायर्स का जो डिस्क्रिप्शन है वो मैंने स्क्रीन पर शेयर कर दिया है प्राइस के साथ, वो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करूंगा और फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।